अलो फ्रेंड्स, वेलकम अगेन कलमने इस लॉजिसम का कॉनसेप्ट पड़ा था, कुछ कोस्चन्स करेते और अल्ली ए फ्यू, अल्ली और कैन ने वर भी का कॉनसेप्ट भी पड़ा था एक ये वाला कोस्चन भी सॉल्व कराता है ना आज हम और ज़्यादा कोस्चन्स वॉल्व करते हैं, थोड़ टीपिकल कोस्चन्स लेते हैं, जिस चरह के आपके एक्जाम में आए हैं, आएंगे और आते रहेंगे तो पहले हलका से रिवाइस कर लेते हैं, अल्ली ए फ्यू के बारे में हमको क्या बता है तो only a few को आपको किसमें चेंज कर लेना है, some only a few a or b अगर लिखा हुआ है, तो some a or b, दूसरा क्या हो जाएगा, some a or not b, ठीक है, only a few का मतलब सिर्फ इतना सा है, some a or b और some a or not b, जो हमारे पास conclusion होगा, हमको दोनों से चेक करना है, अगर एक से भी सही हो जा अगर वो एक भी हमारी जो एक भी statement है, या तो some a or b, या some a or not b, इन दोनों में से किसी में भी सही हो जाता है, तो हमारा conclusion सही होगा, question में देखेंगे हम क्या कहने का मतलब है, जो normal सी logism है, ये उसके अंदरा कर एक सभी सही हो जाएगा, तो आपका question सही होगा, और जब possibility करें हम वो next video में possibility का पूरा concept देखेंगे, without Venn diagram 150 method से, सिरफ question देख के आप answer बताएंगे, कोई Venn diagram निमनाना, कोई time waste नहीं करना, ठीक है, तो some a or b, some a or not b, इन दोनों में change करना है आपको, और आपको हर बाल ये दोनो statement लिखने की जरूत नहीं है, even एक भी लिखने की जरूत नही कैसे, आपको exam में सबसे बड़ा मोटर है time बचाना, तो time कैसे बचेगा आपका exam में, वो ही मैं आपको भी question के तुरू बताऊंगा, कैसे आपको देखना है, बस आपके दिवाग में 2-3 concept ले होना चाहिए, एक तो common word का, एक जो हमने common word का concept देखा था, एक merging, कैसे merge करने के ल चाहिए, एक positive, negative वाला देखा था हमने, अगर positive और positive statement है, तो positive conclusion आएगा, positive और positive statement है, तो positive conclusion आएगा, negative और negative है, तो no conclusion आएगा, ये बात आपको पताऊंगा चाहिए, और आपको value पताऊंगा, all की value 150, sum की value 50, sum not की 150, और not की 100, बस, यह हमें सब कल डिसकस कर रहा था, पिछली वीडियो में, आप देख सकते हैं, चलो, question पर आज आपसी दग, आज हम, कल तो हमने basic से बिल्कुल पड़ा, आज हम इस चीज को देखेंगे, हमें actually में exam में कैसे solve करना है, ठीक है न, actually में exam में time बचाते वए, कैसे solve करना है question हो, देखो, पहला सीधा आपको conclusion पढ़ना है, चाहे वो possibility case हो, चाहे mix case हो, चाहे वो आपका reverse solution में, कुछ भी हो सीधा conclusion पर आजाओ पहले, some mail और Google, conclusion देखते हैं, आपको पहले चीज दिमाग में क्या आजाने चाहिए, कि ये positive है, इसका मतलब जो इसकी statement, जिन statement से मिलके बना होगा, वो भी क्या होंगी, positive हो, दोनो statement क्या होंगी, positive, क्योंकि ये positive है, all or some positive होते हैं, some not or no negative होते हैं, तो ये क्या है positive, इसका मतलब statement भी positive रही होंगी, दोनों, चलो, mail से Google की तरफ जाना था मुझे, ये मेरी first statement माल लूँ है, second माल लूँ, अब देखो, पहले तो इसका मतलब समझो, only a few mail और Gmail, इसको आप ऐसे लिखन आथा, exam में नहीं, लिकिन आपको समझने के लिए बता रहो, मैं आपको, इसका मतलब क्या है, some males are Gmail, और some males are not Gmail, अब तीसरी, एक, दो और ये तीसरी, ये एक ही है, दोनो, only a few से निकली होई है, दोनो, और एक ही होगी, आपको जो आपने conclusion check करना है, तो पहले इसको लेके, और इसको लेके check करना था, जो concept है लेके, मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, कि किस तरीके से आप बिना इतना कुछ लिखे, आप सीधो solve कर सकते हो हैं, वह मैं भी आपको बता रहा हूँ, पहले आप समझो, क्या कहना च सही ही होता, मतलब इन दोनो statement में से, एक statement के धुरू, जो हमारा conclusion है, वो सही होना चाहिए, बस, इतना जा concept है, ठीक है, चलो, ये लिखे रहे हैं दो चलो अब भी concept समझने के लिए, बाकि आपको exam में लिखने की जिरूबत नहीं है, कैसे, देखो, इतना में आपको समझ में आगया कि आपका जो ये conclusion पढ़ना है सबसे पहले, conclusion पढ़ती पर चल गए आपको positive है, अगर positive conclusion है तो दोनों जो statement से मिलके बना होगा, वो भी क्या होंगी positive, ठीक है, पहले चीज पर चल गई, mail से Google जाना था, mail मेरे पास यहाँ पे था, Google मेरे पास यहाँ पे था, इसका मतल Gmail और Google positive है, ठीक है, मैंने क्या लिखा है यहाँ पे, आपकी जो दोनों statement है, वो positive होनी चाहिए, क्योंकि आपको conclusion positive है, तो पहली statement तो आपको positive मिल गई, दूसरी statement positive करने के लिए आपको, अब आप दिमाग लगाओ, या तो आपको ये लेना है, या तो आपको इस से सही करना ह है, suppose करो, अगर आपने ये ले लिए दलती से, तो यह क्या है, negative है, some mails are not Gmail, तो negative है न, इसका मतलब negative तो आप ले नहीं सकते, क्योंकि अगर आप negative ले लोगे, तो positive plus negative, positive statement plus negative statement, क्या देगी आपको negative, लेकिन मेरे पास जो positive statement और negative statement आपको negative conclusion देगी, लेकिन मेरे पास जो conclusion है, पॉजिटिव है इसका मतलब आपको दिमाग इतना आपका जो है शार्क होना चाहिए इतने आपके प्रैक्टिस होने चाहिए आपने पॉजिटिव कॉन्कूजिन देखा तो आपको दिमाग में दोनों सेक्मेंट पॉजिटिव होनी चाहिए ठीक है मेरे को जो मर्ज करनी है पहली statement तो positive है second statement positive होनी चाहिए तो इसका मतलब मुझे ये तो लेना ही नहीं है तो मैं इसको क्यों देखूँ इसको मुझे देखने के जुरत ही नहीं है तो मैं direct यहाँ पर यह value उसकी put कर सकता था some mails are gmail की value मतलब mails की value ही 50 होगी यह gmail की 50 होगी some value की इतनी होती है 50 और 50 तो mail की value 50 होगी जी mail की 50 होगी अब आपको यह लिखने के जो अपनी थी नहीं आपको इतना समझना था कि दोनों statement positive होनी चाहिए positive होने के लिए आपको यहाँ से आपको positive वाली statement उठानी पड़ेगी जो कि क्या है some mails are gmail चलो some mail are google अब इसको merge करके देख लो mail से मेरे को google आना है gmail के उपर यहाँ पर कितनी है 50 value यहाँ पर भी कितनी है 50 मैंने आपको क्या बताया था एक statement के अंदर जो value होती है वो क्या दिखाती है income उस element की तो gmail की एक जिगा पर जो income 100 होनी चाहिए थी तब ही हो merge हो सकते हैं लेकिन यहाँ पर दोनों में 50-50 है तो merge नहीं हो सकते तो that क्या होगी answer गलत तो आपको इतना कुछ लिखने की जरुवत नहीं थी सिरफ mind में आप सोचना कैसा था mind में आपको यह भी देख लो एक बार हमारा motor exam में क्या है solve करना तो ही question fast solve करना भी है fast यह नहीं कि आप एक question के अंदर 2-3 minute लगा दो 2-3 minute लगा दोगे तो फिर क्या फायदा हुआ solve करनेगा कोई फायदा नहीं हुआ क्योंकि selection तो होगा नहीं 2-3 minute के अंदर एक question करोगे तो आपका prime motor गया है fast accuracy with speed ठीक है तो आपको कैसे हो जाँ दिमाब में आपने देखा positive है conclusion तो positive positive statement लोने चीए ठीक है मुझे mail से google जाना था mail से google आना था मुझे इन दोनों को merge करना था merge करने के लिए एक तो मेरे को positive मिल गई दूसरी मुझे positive चीए only if you के अंदर एक positive statement चुपी होती है एक negative statement चुपी होती है एक sum वाली एक sum not वाली तो negative तो मुझे लेनी नहीं तो में negative को देखूँई क्यों मुझे positive ही लेनी है खाली sum mail और gmail तो मैं positive वाली देखता हूँ ना तो positive वाली देखूँँगो तो अब्यसी बात है पचास-पचास दोनों पर value आएगी यहां पर यह 50-50 आ गई पचास और पचास सो मर्ज होई नहीं सकता direct क्या करोगे आप गलत same case में देखोगे आप no google is mail google से फिर mail की तरफ जाना है लेकिन यहां पर gmail पर क्या है 50-50 तो मर्ज नहीं हो सकती अच्छा इसको देखने का एक तरीका और हो क्या हो सकता था आप देखो no google is mail अगर google की अपर value लिखोगे तो 100 आएगी no की value 100 और 100 होती है google की value कितनी आ गई 100 यहां पर दोनों statement सिर्फ एक जिगा google है कितना है यहां पर 50 मतलब google की जो income है google की वो कितनी है 50 रुपे statement में जो हता वो income होती है conclusion में जो हता वो expenditure होता है expenditure यहां पर कितना कर रहा है वो 100 रुपे कर सकता है के नहीं कर सकता तो तो direct गलत था और को चेक ही नहीं करना था अच्छा इतना आपको समझ में आ गया दोनों statement मेरी गलत है लेकि मैंने आपको एक चीज़ और बताई थी कल अगर दोनों statement गलत है तो either or का case भी आपको check करना है अगर उनके जो है element same है तो either or का case भी check करना है देखो यह either or case बन सकता है क्या देखो जड़ा एक बार दोनों तो गलत होगी पहली condition मेरी क्या थी बहुत रोंग दोनों के दोनों गलत होने चाहिए ठीक होगी चलो next पर आओ element same, mail, google element same मैंने आपको क्या बताया था order से मतलब नहीं है mail और google mail और google सिर्फ आपको elements देखने है element भी same हो गए दो condition मेरे पास satisfy हो गई wrong और same तीसरी क्या थी एक positive एक negative some वाला positive है, no वाला negative है ये वाली भी condition satisfy हो गई इसका मतलब क्या answer होगा इसका either or either first follow और second follows ठीक है चलो, next पर आजो देखो all duck is bird, all bird is sparrow only a few cross per इसका मतलब क्या होता है वैसे some grow our experiment मैंने कल भी आपको पताया था जब भी आप कौन से आप पढ़ो तो time दो ताकि आप exam के अंदर सो कम time में solve कर पाऊ दोनो inversely proportional है अगर आप preparation में ज़्यादा time दोगे तो आप final exam में कम time लेके solve कर पाऊगे अगर आप preparation में कम time दोगे exam में ज़्यादा time लेके solve कर पाऊगे दोनो inversely proportional है ठीक है चलो यहाँ पे क्या है some grow are not sparrow इसका मतलब यह हुआ मेरे पास exam में बिलकुल नहीं लिखना है को crow से bird आना है मुझे मुझे crow से bird आना है तो crow मेरे पास यह रहा bird मेरे पास यहाँ पे भी है मैं बपक्त कल क्या बता है तो कौन सा बड्र लेना पड़ेगा आपको जिसके साथ sparrow जुड़ा हो क्योंकि crow के साफ मेरे पास is sparrow है तो मुझे common word बनाने के लिए ऐसा bird लेना पड़ेगा जिसके साथ sparrow तो crop के साथ sparrow है तो यहाँ पर bird के साथ sparrow है इसका मतलब मुझे यह और यह statement को merge करना पड़ेगा यह और यह statement को merge करना पड़ेगा ठीक के चलो यह मेरे पास क्या है अब positive होंगी तो एक पहली वाली तो मुझे positive यह जो statement इसको merge करना है इसके only of you के अंदर मैं आपको बताया ना कि positive भी छुपी होती है और negative भी तो यह आपको check करने के लिए आपको conclusion के थुरू जाना पड़ेगा अगर conclusion positive है तो दोनों statement positive होने चाहिए यहाँ पे पहली statement positive हो चुकी है second वाली को positive लेने के लिए मुझे कौन सी लाइन लेने पड़ेगी यह वाली इस वाली को नहीं लेना था तो लिखने की जरुवती ही नहीं थी सिरफ यहाँ पे यह value आपको आप suppose करने थी 50 और 50 क्यों क्योंकि मुझे को positive statement लेने यह खाली positive की value 50 और 50 होती है यहाँ पे कितनी value है 100 और 50 मुझे जाना कहां से कहा था crow से bird देखो crow ये रहा और bird ये रहा common word क्या है sparrow लेकिन दोनों sparrow के उपर क्या है 50 और 50 है ना दोनों sparrow के उपर क्या है 50 और 50 तो ये merge नहीं हो सकती है ठीक है ना merge नहीं हो सकती क्यों क्योंकि एक जो मैंने पताया था आपको एक की income statement के अंदर income show करता है और एक element की income at least 100 होनी चाहिए अगर आपको merge करना है तो यहाँ पे दोनों की income sparrow के income यहाँ भी 50 है यहाँ पचास है यह merge नहीं हो सकते डिरेक कर लाथ है ठीक है next एको some duck are sparrow इसको थोड़ा सा मिराज कर देते हैं ना only a few case बहुत ज़्यदा असान है पता नहीं क्यों इतना जो है वो कर रहा हुए बहुत easy है कुछ नहीं है इसके अंदर बस आपको यह देखना है कि हो sum से solve होगा या sum not से solve होगा अगर positive conclusion है तो positive से करो उसको call negative conclusion है तो negative easy कितना है देखो some duck are sparrow duck से मुझे sparrow के तरफ जाना है अच्छा duck तो मेरे पास खल ही यहीं पर ही है sparrow लेकर मेरे पास यहां भी है और यहां भी है तो मैं कौन से वाला sparrow लूँगा duck के साथ क्या है मेरे पास bird तो मुझे ऐसी statement लेनी पड़ेगी जिसके अंदर sparrow के साथ bird हो क्योंकि bird को मैं common बना दूँगा तो मेरे पास क्या बची ही यह वाली दोणो क्योंकि यहां duck के साथ bird है यहां bird के साथ sparrow है तो मुझे जाना कहां से कहा है duck से sparrow ड़क से sparrow तो जाना है न देखो तो value दोगे अगर यहां 100 और यहां 50 यहां पर 100 और 50 तो देखो bird की value यहां पर तो 50 है यहाँ पर 50 इंकम है लेकिन यहाँ कितनी है 100 एक एटलीस मैं आप पता है था एक जगा कम से कम 100 रुपे इंकम होनी चाहिए element की जो common element है एक जगा पर उसकी है 100 ठीक है मर्ज हो जाएगा डख 100 रुपे कमा रहा है खर्च कितने कर रहा है 50 यहाँ पर value 50 है न कर सकता है इस पैरो 50 कमा रहा है खर्च कितने कर रहा है 50 ही कर सकता है तो इसका मतलब क्या होगो only conclusion to follows ठीक है यह वाला देखो same अब मैं आपको द्वारा से इसका मतलब नहीं बताऊंगा क्या मतलब है इसका आपको पता है some serene are poker some serene are not poker अब हम नहीं लिखेंगे हमें exam में जैसे करना है वो देखेंगे all serene are poker क्या है यह conclusion देखना आपको positive conclusion है इसका मतलब जो दोनो statement होंगी वो भी positive होंगी serene से मुझे poker जाना है अचा देखो serene से poker तो मेरे को यहीं पर मिल रहे हैं दोनों चीजे serene से poker तो मुझे दोनों चीजे यहीं मिल रहे है और इसका positive version क्या होता है some serene are poker exam मैं आपको लिखने ही ज़र होती है direct आपको पता होना चीजे है कि 50-50 value होगी अच्छा 50-50 value मिल गए मुझे serene और poker की यहाँ पर value कितनी है serene की 100 और यहाँ कितनी 50 serene की जो statement में value है वो क्या है income serene की income कितनी है 50 खर्च कितने कर रहा है वो 100 और पर कर सकता है क्या नहीं कर सकता है direct गलत और कुछ चेक नहीं करना direct गलत sum धीरजार not serene धीरज तो खाली यहाँ पर है serene यहाँ पर भी है यहाँ पर भी है देखो आकाश common हो गया जो conclusion हो कह है negative तो इसका मतलब एक positive चाहिए मुझे statement एक negative चाहिए ठीक है यह वाली positive है यह वाली negative है अभी तक की सारी condition सही है अब अगला चेक कर लो आप इनकों value देखे 50 और 50 देदो यहाँ पे यहाँ पर 100 और 100 आजाएगी 9 की value 100 और 100 होती है तो धीरच की यहाँ कितने हो गई 50 सही कितने हो गई 100 50 कमा रहा है 50 खर्च कर रहा है कर सकता है सरीन यहाँ पर यह तो common आकाश तो कड़ गया सरीन 100 कमा रहा है 100 ही खर्च कर रहा है कर सकता है इसका मतलब यहाँ पे भी क्या हो गया, only conclusion to follows, only conclusion to follows, चलो, next चलो, देखो, direct conclusion को देखना, आपको यह conclusion क्या है, देखो, sum plus not का, sum plus not का मतलब क्या हो गया, negative conclusion है, negative conclusion, negative conclusion के लिए क्या होता है, एक positive statement होने चीए, और एक क्या होने चीए, negative statement, एक positive statement, एक negative statement, जाना कहां से काहें आपको जग से कप की तरफ जग देखो यहां पर कहां पर है मेरे पास यहां है third statement पे मेरे पास जग है ठीक है और cup कहाँ पर है यहाँ पर भी है यहाँ पर भी है लेकिन कौन सा cup लेना पड़ेगा आपको जग के साथ देखो क्या है plates तो plates को आपको common word बनाना पड़ेगा तो plates के साथ कौन सा cup है second वाला इसका मतलब इस नोरो statement को merge करना पड़ेगा आपको ठीक है ना अब negative है आपका conclusion तो एक statement positive एक statement negative आपको merge किस किस को करना है second और third को अगर आप third वाली को देखो के तो यह क्या है positive तो मुझे positive वाली statement तो मिल गई चाहिए काम सी negative वाली अपको अपको तो आपको पॉस्टिव वाली से तो मुझे मतलब नहीं क्योंकि मुझे चाहिए negative statement एक मेरे को positive मिल चुकी है एक मेरे को negative चाहिए ताइ मेरे पास क्या होगा conclusion negative आएगा ठीक है ना तो पॉस्टिव वाली तो मुझे मिल चुकी third वाली negative चाहिए Only a few के अंदर positive भी चुबी होती negative भी लेकि मुझे positive तो चाहिए ही नहीं तो मैं इसको क्यों देखू negative चाहिए इस बार इसकी value आप यहाँ पर क्या समझोगे 50 और 100 क्योंकि sum इसका मतलब क्या हुआ negative statement का sum cups are not plates है ना negative statement है यही वाली मुझे चाहिए थी cups की value 50, plates की value कितनी 100 ठीक है ना तो जग से cup की तरफ जाना है मुझे देखो यहाँ पर value कितनी है 50 और 100 तो देखो जग पहले देखो आप merge कर पारे ने कर पारे plates की value plates common है एक के उपर 100 है merge कर सकते हो ठीक है इतना कब 50 कमा रहा है खर्च कितने कर रहे है 100 रुपे कब की income कितनी है 50 खर्च कितने कर रहे है 100 रुपे कर नहीं सकते direct गलत हो गया अच्छा यह मैंने आपको समझाने के लिए बताया है लेकिन इस question करने का main तरीका था वो आपको सिरफ इतना देखना था सिरफ और सिरफ इतना देखना था आपको शुरू में इसलिए मैंने आपको बताया था कि आप पहले value लिख लो ताकि आपके दिमाग में value लिखने से जिसका concept क्लियर है बहुत कुछ क्लियर हो जाता है आप जब यहाँ पर cup की value 100 लिखते हैं तब भी मेरी दोनों टाइम में cup की value कितनी रहती 50 50 और cup यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ वेल्यू कितनी है 50 यहाँ भी cup की value 50 यहाँ भी cup की value 50 तो एक बाद बता हो अगर वह statement में जो होता है वह क्या दिखाता है इंकम तो कब अगर 50 रुपे ही कमा रहा था हर जगा पर 100 तो खर्च करी नहीं सकता था तो कुछ और आपको चेक करनी जिरुआती नहीं थी डिरेक्ट रॉंग करना था आपको इसको ठीक है next क्या है all plates are bottles all plates अब देखो इस वाले case के अंदर देख लो कैसे होगा plates की value आप यहाँ पर देखो पहले यहाँ पर कितनी है 100 100 वो खर्च कर रहा है na conclusion में expenditure दिखाता है 100 और पर खर्च कर रहा है यहाँ पर plates की value देखो कितनी आ सकती है एक जगा पर यहाँ पर अगर मैं positive लेता हूँ sum वाला case लेता हूँ तो plates की value कितनी आ सकती है 50 लेकिन अगर मैं sum not वाला case लेता हूँ sum cups are not plates तब plates की value कितनी आती है 100 लेकिन एक बास सोचो अगर मैं negative वाली statement को अगर मैं negative वाली statement को लूँगा तो मेरा जो conclusion है वो भी negative आना चीह है न लेकिन यह क्या है all plates are club all plates are bottles इसका मतलब यह क्या है positive conclusion conclusion क्या है positive तो इसका मतलब है किस किस statement से बनाओगा positive statement से बनाओगा दोनों statement positive होनी चाहिए लेकिन अगर मैं इस वाली plates को लेने कोशिच करूँ जिसकी value 100 है सिर्फ एक बात plate ऐसी है जिसकी value यहाँ पे 100 है क्योंकि यहाँ पे देखो यहाँ भी 50 है यहाँ भी 50 है सिर्फ एक यहाँ पे 100 है और खर्चा उसका 100 है इसका मतलब कम से बाम उसे 100 तो कमाना पड़ेगा 100 खर्च करने के लिए लेकिन अगर मैं इस वाली plates की value लेता हूँ तो यह क्या है negative statement क्या है negative statement तो negative statement अगर positive में मिलेगी negative अगर positive में मिलेगा तो negative conclusion आना चीए और negative अगर negative में मिलेगा तो no conclusion आना चीए तो इसका मतलब है किसी बी तरीके से सही नहीं हो सकता न कैसे होगा सही फिर से देखो एक बाद एक चीज को समझो यहाँ पे छोटी सी जिसको समझ में आगया वो next question अपने आप solve करने कोईश करें जिसको नहीं आया वो फिर से एक बाद इस चीज को देख लो मैं क्या कहना चाहरा हूं यहां पे यह concept बहुत अच्छा है positive negative वाला और all some some not और no इन चारों में आपका पूरा अगर यह positive में चेंज करोगे some cups और प्लेट तो भी कब की वेल्यू पचाहस है negative में चेंज करोगे some cups और प्लेट्स तो भी 50 है अब जो बंदा 50 रुपे कमा रहा है यहां भी 50 कमा रहा है यहां भी 50 कमा वो सो खर्च कर सकता है कि नहीं कर सकता तो गलत करो ना positive negative कुछ चेक ही नहीं करना, ठीक है, ऐसी second value में देखो, ऐसी second value में सोचने कोईश करो, इतने advance level पर आपको जाना पड़ेगा अगर exam clear करना है आज के date में तो, कोई भी condition exam में आपको clear करना है, इस तरीके से आपको सोचने शुरू करना पड़ेगा, all plates are bottles, plates की value क्या है यहाँ पे 100, bottles की ह है 50, चीक है, तो आपको हमेशा ध्यान कान सी values पर देना होता है, जो conclusion के अंदर 100 बन रही होती है, जो values conclusion में 100 बन रही होती है, उनकी उपर आपको ध्यान देना होता है, तो plates की value हे यहाँ पर 100 बन रही है, अब पहले यहाँपे plates की value czas की value चेक करो, यहाँ तो 50 है, इस से मुझे हैं, यहाँ पर कमाई कितनी है, 50, तो यह तो कुछ काम का है नहीं मेरे, अच्छा, यहाँ पर मैं देखता हूँ, अगर मैं positive की बात करूँ, some cups are plates, तो plates की value 50 ही है, लेकिन negative conclusion की, negative statement की बात करूँ तो मेरे पास plates की value 100 है क्यों, some cups are not plates are not plates, nots के बात क्या लिखा है, plates, तो उसके value कितने होगे 100, लेकिन एक बात और सोचने वाली है, क्या यह मेरा positive conclusion है positive conclusion है, अभी हमने क्या बता है था को, अगर positive conclusion है, जिस statement से मिलके वो बना होगा, statement 1 और statement 2, वो भी क्योंने चाहिए, positive होने चाहिए दोने अगर मैं इस वाली से सोचू की हो बन सकता है, क्योंकि यह एक ऐसा plate से जिसके पास 100 है, 100 कमाएगा तब ही 100 खर्च कर सकता है, तो सिरफ और सिरफ एक यह case हो सकता है, जिस से इसका answer आ सकता है, लेकिन, यह क्या है positive conclusion, यह क्या है negative statement, अगर आप negative statement को, positive statement के साथ मिलाओगे, तो भी क्या आएगा negative conclusion, negative को negative के साथ मिलाओगे, तो क्या आएगा no conclusion, इसके लाबब तीसरो option तो होता नहीं, positive और negative यही चीज़े हैं बस, तो negative इससे मुझे अगर answer निकाल लाएं, तो negative के साथ यह तो positive को मिलाना पड़ेगा, यह negative और negative को मिलाना पड़ेगा, अगर negative और positive को मिलाते हो, तो क्या आता है मेरे पास negative conclusion, जो कि वैसे ही गलत है, क्योंकि positive conclusion है और negative negative मिलेगा, तो no conclusion तो भी गलत है, अगर डिरेक गलत है कुछ आपको pen भी नहीं उठाना था, और यह question हमारा, IBPS के अंदर आया हुआ है, एक बार pen भी नहीं उठाना था, direct question जालता इसका answer क्या था आपका दोनों गलत हो गए ना आपके तो neither ठीक है ना, दोनों गलत हो गए आपके तो आपका क्या answer था इसका neither nor, ठीक है ना चलो next देखो next देखते हैं next question हमारा वो SBIPO pre-2019 का question है इसको हम धोड़ा आटा देते हैं हमारा answer क्या हो गया, D, neither one, neither two ठीक है तो आपको देखना है, आपने करा क्या है, आपने सिरफ और सिरफ positive negative चेक करा, और common value के ओपर जो आपकी value थी, उसके ओपर hundred or fifty से चेक करा, कि उसकी income कितनी थी हो और expenditure कितना तो यही तीन चर concept है, जो आपको दिमाग में रखने हैं, कोई भी question आपका solve हो जाएगा, possibility का हो reverse syllogism हो, normal syllogism हो only a few का हो only का हो, कोई भी हो, अभी हम only और only few से related to question देखेंगे, mix up only और only a few के, इस question में can never भी आ गया हमारे पास, ठीक है ना तो, देखो SBI PO का exam portion था, इसलिए इसने दो तो only a few days के अंदर उसके बाब can never भी भी दिया तो अच्छा motion है कि चेक करते हैं मैं आपको कल एक चीज़ बताए थी can never भी जब भी लिखा होगा तो वैसे तो इसका मतलब यह होता है no a r b और some a r not b some a r not b लेकिन आपको यह चेक करने की जुरूत नहीं है सिरफ some a r not b चेक करो, अगर इससे अंदर सही हो रहा है तो वो अंदर सही है, ठीक है इसीच को दिमाग में रखना आप, can never भी जब भी लिखा है तो उसको change कर लो, some a r not b ठीक है इसको आप समझ सकते हो, मैं क्या लिख सकता हूँ some a, मतलब some delta r not wave बस एक tension आपके खत्रम होगी, जो आपको question देखके मुश्किल लग रहा था, थोड़ा सान हो गया अब only a few वाले case आपको ये भी exam में लिखना नहीं है, ऐसे some delta r not wave, समझना है सिर्फ दिमाग में कि इसका मतलब ये है अब next all करने का तरीका वोई conclusion चेक करो conclusion क्या है, negative है values कितनी है, इसके पर 50 और 100 conclusion negative है, और value कितनी है 50 और 100 पस क्या तरीक है, किस way में आपको चलना है यहां से देखो, पहले आपको ये चेक करना positive negative conclusion है, value 50 और 100 100 किस के उपर आ रही, मेरी wave के उपर, मैं आपको बताया था, जिस conclusion के उपर 100 आ रही है, उसी की पहले उपर value चेक करो कि 50 है या 100 है wave की value यहां पर 100 दिख रही है मुझे, इतना तो मेरा ठीक है, मुझे आगे बनना चाहिए delta से wave की तरफ जाना है अच्छा, delta यहां पे भी है delta यहां पे भी है, wave खाली यहां पर है, wave खाली यहां पर है, wave के साथ क्या है river इसका मतलब मैं कौन से वाला delta लूँगा, जिसके साथ river जॉइन हुआ होगा क्योंकि मुझे merge करना है, merge के लिए common word चीए, common word क्या हो जाएगा river common word क्या हो अगे river जिसका मतलब मुझे इन दोनों statement को merge करना है, second और third को merge करना है इतना समझ में आगे न आपको चलो, next score score इसको आपको merge करना था conclusion क्या है negative अब इसको समझने कोईश करो मुझे इसके अंदर यह आपकी दो statement बताता है, एक positive बताता है एक negative बताता है ठीक है न, एक positive some delta river, negative some delta are not river, दो statement बताता है लेकिन मुझे कौन सी लिनी यह किस पर चलेगा conclusion से, मेरा conclusion क्या है negative, negative conclusion आने के लिए एक statement आपको positive चाहिए और एक statement आपको negative चाहिए एक statement आपको positive चाहिए एक statement आपको negative चाहिए merge किस किस को करना है मुझे इसको और इसको second और third को merge करना है third वाली statement third statement जो है मेरे पास वो क्या है negative no river is wave क्या है negative negative वाली मुझे मिल गई चाहिए कौनसी अब positive वाली चाहिए कौनसी positive वाली Only a few के अंदर एक positive चुपी होती है एक negative चुपी होती है मुझे negative से कुछ काम नहीं है क्योंकि मुझे negative तो यहाँ पर मिल चुकी है positive से काम है सिरफ positive वाली देखो ना फिर अब positive के अंदर वाली क्या होती है पचास और पचास river की वाली 100 wave की वाली भी 100 ठीक है जिसको मुझे merge करना है उसके लिए common word क्या है river एक river के उपर 100 देखो river यहाँ कितना कमारा है 50 रुपे यहाँ कितना कमारा है 100 रुपे merge हो सकता है एक के उपर 50 रुपे अब डेल्टा 50 कमारा है खर्च कितने कर रहा है देखो all delta can never be wave को मुने क्या लिखा है some delta are not wave 50 कमारा है खर्च कितने कर रहा है 50 ही कर सकता है wave 100 कमारा है खर्च कितने कर रहा है 100 ही खर्च कर सकता है इसका मतलब statement conclusion 1 है वो मेरा ठीक हो चुका कैसे चेक करा मैंने वीडियो को बाउस करके खुश सोचने कोईश करो पहले एक बार conclusion negative था negative बनाने के लिए एक statement positive चाहिए एक statement negative चाहिए एक statement positive चाहिए एक statement negative चाहिए इन दोनों को merge करके मैं delta से wave की तरफ पहुश सकता था क्योंकि river common था इन दोनों को merge करके मैं delta से wave पहुश सकता था क्योंकि river common था ठीक है थर्ड वाली statement negative मुझे मिल गई चाहिए क्याती एक positive एक negative negative मिल गई only if you के अंदर एक positive चपी होती एक negative positive कौनती थी some delta are river negative कौनती से some delta are not river positive तो मुझे मिल गई चाहिए मुझे क्या negative मुझे मिल चुकी है थर्ड में negative मिल चुकी है चाहिए मुझे क्या पड़ेगी अब positive only if you का positive वर्जन निकाल लो क्या है some delta are river बस उससे आप question solve कर लो normal तरीके से next एको no river is beaches इसको मटा देते हैं सब को समझने में सानी होगी आपको no river is beaches river से कहा रहना है beach की तरफ river से beaches ये वाला river और beach is क्यों लिया river तो यहाँ पे भी ये क्यों क्योंकि यहाँ पे क्याए delta और यहाँ पे भी क्याए delta तो common क्यों हो जाएगा delta चलो अब मुझे ये देखना है कि मुझे only a few का positive version लेना है या negative version लेना है क्या से देखूँगा ये क्या है negative conclusion ये क्या है negative conclusion चलो अच्छा negative conclusion के लिए एक positive चाहिए और एक negative चाहिए एक positive चाहिए और एक negative चाहिए लेकिन ये दोनों cases क्या है only a few के इसमें भी एक positive है इसमें भी एक negative है इसमें भी एक positive है एक negative है अब आपको यह कैसे पर चलेगा कि मैं इसका यो कोई कोशन उसका गलत नहीं हो सकता कोई कोशन गलत नहीं हो सकता और aa 3-4 मिनिट से ज़्यादा उसको कोश्चन 5-6 कोश्चन स्वाल करने में 2-3 मिनिट से ज़्यादा नहीं लगेंगे, यह भी गरंट, यह चाह कितने मुश्किल कोश्चन हो, चलो, अब यह तो आपको पार चल गया, मेरे को जो कॉन्क्लूजन है वो नेगेटिव है, तो एक पॉ कितनी है, 100, है ना, एक बात बताओ मुझे, पहले तो आपका यह डिरेक्टी गलत हो गया, अब पूछो कि कैसे गलत हो गया, देखो, इस वाले को सोच के देखो, इसका मतलब क्या है, सम, बीच, आर, डेल्टा, सम, बीच, आर, नॉट डेल्टा, ठीक है, यहां बीचिस की कितनी है, 50, यहां भी कितनी है, 50, बीचिस वाल कहीं तो हैं नहीं मेरे पास, यहां, 50 कमा रहा है, वो, 50 कमा रहा है, दोनों जगावे 50 कमा रहा है, खर्च कितने कर रहा है, वो, 100, 50 कमा रहा है, 50 ही कमा रहा है, ऐसा हो सकता है, कि 50 कमा रहा है, और 100 खर्च कर दे नहीं हो सकत तो क्या करता हो फिर वो उसके लिए फिर क्या तरीका था देखो बैस आपको यह पार चलना चाहिए कि यह डायर्ट गलत होगा में पास और नहीं तो अगर कुछ और तरह की स्टेट्मेंट होती तो हम क्या चेक करते हैं कि आपको किसका पॉस्टिव किसका नेगेटिव लेना है देखो एक बाह बताओ इस वाले के अंदर जब मैं पॉस्टिव लिखूंगा तो डेल्टा की वेल्यू कितनी होगी 50 रिवर की वेल् कितनी है 100 100 रफे खर्च कर रहा है न वो conclusion के अंदर जब घर्चा दिखाती है 100 रफे खर्च कर रहा है तो एक बात बताओ मैं क्या यह वाली वेल्यू ले सकता था नहीं ले सकता था क्योंकि यहां तो 50 कमारा रिवर तो 50 कमारा 100 रच्ण करीन सकता तो इस वाले से आ सकता है क क्यों कि 100 रुपे कमा रहा था और 100 खर्च कर रहा है तो यह चीज कर सकता है तो यह मुझे पहाच चल गया मुझे 2nd वाले का negative लेना था अब मैं आप क्या बताया है जो मेरे पास conclusion है वो है negative negative conclusion के लिए एक statement positive चाहिए एक negative चाहिए negative वाली तो आपको पहाच चल गया है की वैलू है दोनों केसिस के अंदर हो कितनी आ रही है 50 दोनों केसे 50 आ रही है 50 कमा के 100 कर्च नहीं कर सकता तो हाडली 20 सेक्ट को कोशन भी नहीं था यह हाडली अगर कॉंसेप्ट आपके क्लियर थे तो चलो नेक्स देखते हैं अब हम इसमें 100 वाला रूल नहीं चेक कर पाएंगे जो मैं आपको बताया था कि एक वैल्यू अगर 100 आ रही है अगर नहीं आ रही तो डारट गलत कर देना है ठीक है अगर इसके उपर एक बाद में वीडियो बनाऊंगा से हैक्स के उपर से हैक्स और सिलोजिसम इसके अदर यह सारे कॉंसेप्ट हम क्लियर करेंगे जब यह पूरा कॉंसेप्ट हम पढ़ लेंगे उसके बाद एक लास में चोड़िस वीडियो बनाएंगे तो कंदर यह हैक्स आएंगे कि हम पहले कॉंक्लूजिन में चेक करें कि मेरे पास एक वैल्यू हंड्रेड है और उसके बाद स्टेट क्या चाहिए मुझे पॉजितिव दोनों सेट्मेंट्स यह पॉजिव डिजिट से कहा जाना है नॉंबर की तरफ डिजिट यहांपे है नमबर यहांपे है अच्छा ये बताओ यह कह है पॉजिव और नेगिटीव है इन दोनों को मुझे मर्ज करना है लेकिन ये तुमरें नोट डिजिट्स सम नमबर आप नोट डिजिट्स ठीक है यह क्या है नेगिटिव नमबर से डिजिट जाना है नमबर से डिजिट आना है और यह क्या है नेगिटिव कंक्लूजन ठीक है नेगिटिव कंक्लूजन तो इसका मतलब मेरे पास जो statement हो चाहिए हो क्या हमालिची है? एक positive होने चाहिए और एक highly ऑने चाहिए negative तभी मेरे पास negative conclusion आ सकता है मेरे को यह वाला negative मिल चुका हिक statement फिस्ट और स्टेटमेंट यह वाली negative मिल चुकी है इसका मुझे कौन सा वर्जन लेना पड़ेगा पॉजिटिव तभी पॉजिटिव और नेगिटिव बिलके क्या आएगा नेगिटिव कॉंक्लूजन है ना पॉजिटिव नेगिटिव बिलके नेगिटिव आएगा पॉजिटिव वर्जन में इसका क्या होगा some, only of you, अगर मैं टादू ऐसे लिख सकता हूँ, some numbers are palindrome क्यों क्योंकि मेरे को positive version लेना है, positive version क्या होता है, some negative version क्या होता है, some not, लेकि मुझे क्या लेना है, positive version तो मैं क्या लूँगा, some some numbers are palindrome, तो 50 और 50 value, यहाँ पे कितनी 100 और 100 value, common word क्या है, palindrome एक palindrome क्यों पर 100 value नहीं चाहिए, ठीक है, एक क्यों पर 100 है, तो merge हो सकता है, 50 कमारा है number, खर्च कितने कर रहा है, 100, कर सकता है क्या, नहीं कर सकता है, direct color तो यहाँ पे आपका जो hack लगना था, वो यही hack लगना था, कि direct आप पहले number की value देखते हैं, यहाँ पर, मैं आपको जो पहले चीज़ बताई थी, यह मैं आपको can never get case समझाने के लिए इसको, जो है, मैंने आपको explain कर रहा है, बाकी आपका answer direct था, इसमें, कैसे था, देखो, यह चीज़ भी देखते रहो यह तो आपको बाह चल गया था, यह आपका positive था, लेकिन यह आपका negative था, तो negative plus कुछ भी करोगे, तो positive था कभी आएं सकता conclusion, तो that गलत हो जाता, इसमें आपको पहले क्या देखना था, 100, sorry, some numbers are not digits, all नहीं है, हम इसको all number are digits समझ लेते, लेकिन यह क्या है, can never be, can never का मतलब क्या होता है, some numbers are not digits, तो ठीक है, palindrome के उपर मेरी value थी, कितनी, 50, हमने भी बनाया था, some वाला case बना लिया था, इसको, है ना, तो 50, यहाँ पर कितनी थी, 100, तो यह तो merge हो सकता है, palindrome वाला, numbers के उपर value कितनी है, 50, कमा कितने रहे, 50, खर्चा कितना है, 50, कर सकता है, digit की value कितनी है, 100, खर्चा कितना है, 100, कर सकता है, तो हमारा सही क्या हो गया, all numbers can never be digit, हमारा सही हो गया, ठीक है, ठीक है, क्योंकि हमने इसको क्या सूथ जहता है, all numbers are not digit, लेकिन यह क्या है, can never be, can never be मतलब क्या है, some numbers are not digit, तो यहाँ पर number की value कि ने change हो गई, पचास में, पचास में चिंज हो जाएगी, क्योंकि some numbers are not, सब्सक्राइब क्या लिख लेना है सम नॉट सम नंबर सम नॉट इटिट्स ठीक है नेक्स देखते हूं नेक्स केस देखते हैं तो मेरे पास है अब इसमें देखो अनली भी आ गया अनली बाइक्स आ ट्रक्स अनली ए यहां पर आनली वाला केस भी आ गया मेरे पास तो देखो हम कैसे देखेंगे पहले कंक्लूजन देखो सम कार्स आर नॉट बसे क्या है नेगिटिव कंक्लूजन है नेगिटिव के लिए एक पॉस्टिर चीह है और एक नेगिटिव चाहिए ठीक है सम कार्स की वैलिव 50 बस्टिस की वैलिव 100 बस की वैलिव यहां पर कहीं पर 100 आरे है नहीं आरे है 100 ठीक है इन दोनों कंडिशन दे तो सेटिस्वाइग कर रहा है अब हम आगे चेक करेंगे साथ के साथ यहाँ पर भी चेक कर सकते हैं अप ट्रक्स की वल्यू कितनी है, 100, बसस की वल्यू भी 100 बस cartoon मेरे पास यहाँ पर 100 है, ट्रक्स के वल्यू कहीं पर 100 है, देख home only को अम कैसे लिखते हैं मैंने आपको पहले बताया था, all, जो आपका second वाला element है उसको यहाँ पे लियाओ all trucks are buses यह बन जाएगा only किसमें change हो जाएगा only bikes are trucks किसमें change हो जाएगा all trucks are bikes जो आपका second वाला element है वो पहले आजाएगा all के साथ वो पहले आजाएगा all trucks are buses ठीक है तो truck के अपर value कितनी हो गई? 100 यहाँ पर भी कितनी है? 100 है ठीक है यहाँ से तो दोनों condition मेरी satisfy हैं अभी तक next अब हम check करते हैं बाकी का आगे next check करो next check करो negative है एक statement positive होन चीए एक negative होनी चाहिए चलो cars से busses की तरफ जाना है cars कहां पर है मेरे पास? यहाँ bus कहां पर है मेरे पास? यहाँ भी है और यहाँ भी है sorry bikes है ठीक है bus तो एक ही जगा पर है car से bus जाना है ठीक है car से bus bikes common है bikes common है अच्छा अब आपको यह देखना है कि आपको only a few वाले का positive version लेना है यह negative version लेना है कैसे पता करोगे देखो negative conclusion है मेरे पास sum car सार not bus is negative conclusion है इसका मतलब एक तो positive statement होने चीए एक negative statement होने चीए इन दोनों को मुझे merge करना है second और third को मुझे merge करना है ठीक है third वाली क्या है मेरे पास यह क्या है negative third वाली negative है negative वाली मिल गई चाहिए कौन सी positive वाली इसका मतलब जो only a few में से मैं कौन सा वर्जन लोंगा positive वाला तो इसका मतलब इसको टाके sum लिख लो यहां पे समझने के लिए अपने cars की value 50 हो गई, 22 की value 50 हो गई यहां 22 की value 100 है बस इस की value भी 100 है अब देखो cars 50 कमा रहा है 50 की खर्च कर रहा है, कर सकता है, सही है बस 100 कमा रहा है, 100 खर्च कर रहा है, कर सकता है, सही है ठीक है न? कैसे बाचला आपको negative positive में से कौन सा वर्जन लेना है third वाला आपका negative था negative और positive statement मिलेंगे तब ही negative conclusion आएगा negative मिल गया तो मुझे क्या चाहिए positive, positive आपको यहां से मिल सकता है, only a few में एक positive भी होता है एक negative भी होता है, आपको positive वाला version लेना है negative वाला नहीं लेना चलो next देखो, conclusion next दे रखा conclusion पहला आपका ठीक हो गया पहला ठीक हो गया no trucks are buses truck से आपको कहां जाना है, bus की तरफ truck से bus की तरफ तो देखो, bike common है truck के साथ भी bike है, bus के साथ भी bike है ठीक है, bike आपका जो है, मर्ज हो जाएगा only bikes are trucks को मैंने कैसे लिख लिए all trucks are buses और यहां पे value कित्ती देदी, 100 और 100 common word क्या है हमारे पास all trucks are bikes तो यहां पे 100 और यहां 50 यहां पे कितने लिखी 100 और 100 bike value हमारे पास common है bike जो word हमारे पास common है, bike element common है इस वाला bike कितने कमारे 50, यहां पे कितने कमारे 100 ठीक है, एक जगा value 100 है, merge हो सकता है merge कर लो, truck 100 कमारे 100 ही खर्च कर रहा है bus 100 कमारे 100 ही खर्च कर रहा है यह वाली आप, यह आपके होगी negative statement यह कहाँ आपकी positive statement तो positive plus negative मिलके आपको क्या देंगे negative conclusion conclusion क्या था negative, यह वाली condition भी सही है तो आपका ठीक होगी है आपको positive negative से भी check करना है परचले आपने 100 value तो check कर ली कि 100 कमारे 100 ही खर्च कर रहा है 50 कमारे 100 कमारे 100 ही खर्च कर रहा है यह तो आपने check कर लिया कि ठीक है लेकिन अगर परचले एक पहली statement नेगेटिव थी और दूसरी भी नेगेटिव थी तो उसका अंतर direct no conclusion होता है उसमें आप conclusion टिक नहीं कर सकते है तो आपको positive negative जरूर चेक करना है नेक्स question देखो एक और question only के उपर देख लो आप इसको आप कैसे लेख सकते हो only statue or tiles को all tiles are statues ठीक है अब direct आप किस पर आजाओ some clear statue ये क्या है positive conclusion दोनों की value 50-50 है चो आगे देखो positive conclusion लाने के लिए दोनो statement positive चाहिए आपको दोनो statement positive चाहिए चलो clay से statue आना है आपको ठीक है तो clay मेरे पास यहाँ पर है statue मेरे पास यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है लेकिन कौन से वाला statue लेना पड़ेगा आपको जिसके साथ marble जुड़ा हुआ हो क्योंकि common word बनाना पड़ेगा marble को तो marble इसके साथ जुड़ा हुआ है इसका मतलब second और third को merge करना पड़ेगा second और third को merge करना पड़ेगा अब only a few के अंदर एक positive एक negative लेकिन कौन सा लेना आपको positive लेना या negative लेना कैसे पर चलेगा देखो second और third को merge करना है second वाला क्या है positive पॉस्टीव भी conclusion है तो positive conclusion आने के लिए दोनों positive होने चीए एक positive तो मुझे मिल गया दूसरा भी positive चीए तो only a few का में कौन सा वर्जन लोंगा positive ला negative की मुझे जरूबत नहीं है तो यहां से अच्छे की value 50 हो जाएगी marble की value 50 हो जाएगी यहां भी 50 है यहां भी 50 है तो देखो marble की value दोनों जगा 50 है merge नहीं हो सकता तो direct गलत हो गया ऐसे इस statue से फिर से clay की तरफ ही आना है मुझे इस statue से फिर से clay की तरफ ही आना है तो इसी इसको पहले हटा देते हैं देखो question मुझे पहली statement दीती उसको कोई use ही नहीं हमारे पास यह सिरफ और सिरफ हमको confuse करने के लिए दीती इसकी जुरूत नहीं पढ़ी हमें statue से मुझे कहान है clay की तरफ लेकिन इस बार क्या है यह negative statement है यह आपको जरूर देखना पड़ेगा positive है negative है negative का मतलब एक statement मिरे को positive चाहिए और एक statement मुझे negative चाहिए तो second और third को fit summer मज़ करना पड़ेगा यह तो मेरे पास हो गई positive statement second वाली positive तो मिल गई negative चाहिए तो only a few से इस बार मुझे कह लेना पड़ेगा negative बर्जन तो इस बार इनकी value कितने हो जाएगी पचास और marble की 100 क्योंकि क्या हो जाएगा sum statue are not marble है ना क्योंकि मुझे negative वर्जन लेना है क्योंकि मेरे पास इस बार conclusion कह है negative तो statue की 50 marble की 100 यहाँ पे कितनी है 50 और 50 marble मेरे पास common है marble मेरे पास common है एक marble की 50 एक marble की 100 मर्ज हो सकता है कम से कम एक value 100 ची है ठीक है मर्ज सो हो सकता है statue कमा कितने रहे 50 खर्च कितने कर रहे 50 कर सकता है clay कमा कितने रहे 50 खर्च कितने कर रहे not के आगे लिखा हुए इसका मतलब 100 आगी value यहाँ पे कमा 50 रहे खर्च कितने कर रहे 100 हुआ नहीं कर सकता है तो ड डारeक क्या हो गया गलत इसको अगर आपको डार्यट बिटेक करना था तो भी ए वեղ्यू है मेरे पास कि आप कि घुसको अच्छाइब आप हरता में जिसकी value कितनी है 50, तो 50 का हमारे 100 तो कभी खर्च करीन सकता तो तो direct गलत था, चीक है ना, तो दोनों गलत हो गए, अच्छा, दोनों गलत हो गए, लेकिन clay, clay, statue, statue, जब भी element same हो और दोनों गलत हो जाता आपको इधर और चेक करना है, पहली condition save, both wrong, satisfy है, दूसरी element same है, order से मतल नहीं है मुझे, clay और clay है, statue और statue है, अगर यहाँ पर भी clay लिखा हो था, clay, statue, clay, statue, तब भी element same ही मांगते हैं, किसी भी order में लिख्यों, order से मतलब नहीं, element same होने चाहिए, same element, ये वाला positive conclusion है, some statue or not, clay, negative conclusion है, पहले वाला positive, दूसर negative, पहला positive, दूसर negative, तिनों condition satisfy है, तो ये क्या quiz हो गया, either first और second form, चीक है ना, तो इतना ही करते हम आज, only a few, only, और can never be, तीनों के case हमने देख लिए, बाकी जो इनके, जो हम possibility पढ़ेंगे जब, तो possibility के बाद इसके mix question करेंगे, जिसके अंदर only भी होगा, only a few भी होगा, possibility भी होगा, सब कुछ होगा, तो उसमें आपको और ज्यादा clearity मिल जाएगी concept की, अभी आप only a few के कुछ questions उठाओ, उनको solve करने कोईश करो, तो पहला आपको जो चीज देखनी है, वो आपको ये देखनी है, कि only a few से, एक मेरे पास यहाँ पर positive होता है, एक मेरे पास यहाँ negative होता है, तो मुझे question solve करने के लिए या तो positive लेना है या negative लेना है, वो आपको किसके बेस पाद चलेगा, conclusion के बेस पे, अगर तो conclusion positive है, conclusion negative है, आपको दो statement को merge करना है, और पहली statement अगर positive है, लेकिन conclusion negative है, तो आपको इसका कौन सा version लेना पड़ेगा, negative, क्यों positive negative बिलके negative रना है, ठीक है न, यह मैं आपको से बता दिया, तो आपको conclusion जो पडिपेंड करेगा, कि आपको positive वाला version लेना है, negative वाला, only को मैंने आपक से बता दिया, किस में change करने ना है, all में, only first अरी second लिखा होता है, only ARB जो भी लिखा होता है, तो आपको all two are one, यह वाला जो element है भी पहले आजाएगा, ठीक है न, can never mean आपको बता दिया, क्या change कर लेना है, some not में, some not, जिरफ some not का case check करना, अगर वो सही है, तो answer सही होगा, आपको अरी second-रthe कर वेजा है, सब्कता सुपताे करना है, कि सकता सही है, अगर पो रेका में, में, सब्रावादी प्रावच्वuct बता है, अर कि झारी दो भी आजा करता है, ünstनy debe अनी